हम लोग बात कर रहे हैं भौतिक भूगोल के बारे में, और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने वायुमंडल का जो संगठन है उसके बारे में बात की थी। आज की इस क्लास में हमें वायुमंडल की संरचना के बारे में बात करनी है और ये सभी क्लासें आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं और बड़े विस्तार से हम लोग बात कर रहे हैं। और अगर आप लोगों को और विस्तार से पढ़ना है तो NCERT किताबें आप लोग एक से दो बार जरूर पढ़ लीजिएगा। और एक प्लेलिस्ट सूची सेपरेट बना दी गई है आपके UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो प्रीलिम्स का सिलेबस होता है ना, चाहे इतिहास हो, भूगोल हो, संविधान हो, अर्थव्यवस्था हो, विज्ञान हो, सभी क्लासें आपको यहाँ क्रम से मिल जाएंगी। और आप में से बहुत सारे लोग ये भी पूछते रहते हैं कि हम कॉलेज टाइम है, स्कूल टाइम में है या वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्या उनके लिए भी महत्वपूर्ण क्लासें हो सकती हैं? तो बिल्कुल हो सकती हैं। जब हम लोग इतना विस्तार से बात कर रहे हैं तो आपके वो सभी एग्जाम तो वैसे भी कवर हो जाते हैं। और अब देखिए वायुमंडल की संरचना, सबसे पहले इस चैप्टर का जो नाम रहता है ना, उसी को समझने की कोशिश किया करिएगा। जब वायुमंडल का मतलब क्या होता है, आप लोगों ने पढ़ा है ना वायुमंडल। आप लोग देखिए थल मंडल के बारे में पढ़ते रहते हैं, स्थल मंडल में आप लोग जल मंडल के बारे में पढ़ते रहते हैं जो पानी भरा हुआ क्षेत्र है। और पृथ्वी के ऊपर जो आप लोग वायु देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। पृथ्वी के चारों ओर सैकड़ों किलोमीटर की मोटाई में लपेटने वाली गैसीय आवरण को वायुमंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। और इसमें संरचना का मतलब क्या होता है? संरचना का मतलब होता है एक तरह से आप देखिए क्या होना, एक संरचना कई हिस्सों की एक चीज होती है। जैसे आप देखिए वायुमंडल भी कई परतों से बना हुआ है, तो उन्हीं की बात हो रही है, और जिसे एक साथ रखा जाता है। जैसे आप देखिए वायुमंडल हो गया, वायुमंडल की संरचना हो गई, गगनचुंबी इमारत हो गई जो आप देखें ईंटों से बन जाती है, पत्थरों से बनती है और पत्थरों के समूह उसमें रहते हैं। और आपका शरीर ही देख लीजिए या एक वाक्य देख लीजिए आप लोग, संरचना लेटिन शब्द स्ट्रक्चरोरा से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है एक फिटिंग, एक साथ या भवन। ठीक है, कुछ पिक्चर्स देख लीजिए आप लोग। देखिए क्षोभ मंडल के बारे में आप लोग पढ़ते हैं, समताप मंडल के बारे में आप लोग पढ़ते हैं, मध्य मंडल के बारे में पढ़ते हैं, ताप मंडल के बारे में पढ़ते हैं, बाह्य मंडल के बारे में पढ़ता है। इन्हीं के बारे में हमें जानना है। जैसे भारत का map आप देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है। ये आप देख रहे हैं कि देखिए ये सभी राज्य जो बसे हुए हैं ये स्थल मंडल पर बसे हुए हैं। और ये आप देखते हैं कि बंगाल की खाड़ी है, ये जल मंडल है। क्या है? जल मंडल है। ये के इसके ऊपर जो आप लोग देखेंगे वायु की जो परत रहती है गैसों की, उसी को आप लोग क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं।
तो पृथ्वी के चतुर्दिक हजारों किलोमीटर तक आवेष्टित वायुमंडल जो मानव, जीव जंतु, वनस्पति, स्थलाकृति आदि के लिए अतीत से महत्वपूर्ण है, के विषय में ज्ञान अर्जन हेतु जिज्ञासा मनुष्यों में विद्यमान है कि आखिर ये बना किससे है। और इसमें आप देखेंगे मानव एक चिंतनशील प्राणी है, सोचता रहता है और जिस कारण अल्प साधनों से ही उसने वायुमंडल के विषय में ज्ञान अर्जन प्रारंभ किया और अभीष्ट दिशा में निरंतर प्रयास और चिंतन होता रहा है और जिस कारण 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में रेडियो तथा वायुयान की सहायता से वायुमंडल के ऊपरी भाग का ज्ञान प्राप्त किया गया है। और वैज्ञानिक विकास के कारण कृत्रिम भू उपग्रहों और मौसम उपग्रहों, अंतरिक्ष यानों, रेडियो तरंगों, रडारों आदि की सहायता से वायुमंडल के विषय में अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त किया जा रहा है। अब आप सोचिए, पहले हम लोग बंदरों के रूप में रहते थे, अपना जीवन बन, जीवन यापन करते रहते थे, एक जगह से दूसरी जगह शिकार करके, फल फूल खा के। फिर मनुष्य ने, मनुष्य ने सोचा होगा ना, इंसान ने सोचा होगा ना कि क्यों ना हम एक जगह रहने लगे, पशु पालने लगे जो दूध देंगे हमें, मांस देंगे और हम एक जगह फसल की बुआई भी कर सकते हैं। उसके लिए उन्होंने सोचा कि कौन सा स्थान अच्छा रहेगा, तो उन्होंने सोचा कि जहां पानी की व्यवस्था रहेगी वहां सबसे अच्छी स्थिति रहेगी। तो यही सोच सोच से आप देखते हैं कि सब कुछ बनता गया। पहले आप लोग बैलगाड़ी से चलते थे, फिर आदमी ने सोचा कि क्यों नहीं साइकिल का इजाद कर लें, साइकिल बन गई। फिर सोचा क्यों नहीं गाड़ी, बाइक का, मोटरसाइकिल का आविष्कार कर लें, तो वो भी बन गई। फिर कार आ गई, फिर बसें आप देखते हैं दुनिया भर की आ गई, अब एरोप्लेन आ गया। तो ये सब सोच की सोच की ये सोच है। वर्तमान वैज्ञानिक युग में ज्यों-ज्यों अत्याधुनिक यंत्रों का आविष्कार होता जा रहा है, वायुमंडल के ज्ञान में निरंतर वृद्धि हो रही है और नए-नए आविष्कार होंगे तो आप देखते हैं और अच्छे होते हैं। यहाँ एक और बता देता हूं, आप लोग कई उपग्रहों के बारे में पढ़ते रहते हैं कि शनि के, बृहस्पति के इतने उपग्रह थे शुरुआत में, फिर इतने और खोजे गए, इतने और खोजे गए। जितनी अच्छी विकसित तकनीक होती जाएगी उतने ही आप देखेंगे उसके बारे में आप और अध्ययन करते जाएंगे और जान पाएंगे, जिससे समस्त वायुमंडल के विषय में नवीन तथ्य सामने आ रहे हैं। और आगे भी अगर इस तरह की कोई तकनीक आती है तो आगे भी बहुत सारे पॉइंट मिलते रहेंगे, बहुत सारी जानकारी और भी जुड़ती रहेगी इसमें। और अनेक भ्रांतियों शंकाएं धीरे धीरे समाप्त हो रही हैं और नवीनतम ज्ञान हेतु अनेक मौसम विभागों एवं शोध संस्थाओं की स्थापना की जा रही है। और इसके अलावा अनेक जलवायु एवं मौसम वैज्ञानिक ने अपने योगदान प्रस्तुत किए हैं, और जिसमें आप देखेंगे सर नेपियर हो गए, पिकार्डी हो गए, तीसरा दाबोर हो गए, फ्रेडले हो गए, फेरेल हो गए, केनेली हो गए, हैवीसाइड हो गए, ये महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय भूभौतिकी वर्ष में वायुमंडल संबंधी अनेक महत्वपूर्ण अनुसंधान कार्य किए गए और भारत भी वायुमंडल के विषय में अध्ययन हेतु मौसम भू उपग्रह अंतरिक्ष में पिति स्थापित कर चुका है। हमारी अंतरिक्ष एजेंसी है ना ISRO, Indian Space Research Organisation की बात कर रहा हूं, जिसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। बेंगलोर में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगी, वो उपग्रह भेजती रहती है, आप लोग सुनते रहते होंगे।
अंतरिक्ष वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने प्राप्त वायुमंडलीय सूचनाओं तथा अनेक वैज्ञानिक यंत्रों की सहायता से किए गए सूक्ष्म अध्ययनों के आधार पर वायुमंडल को अनेक समानांतर परतों या स्तरों में विभाजित करने का प्रयोग किया है और अतीत से वर्तमान तक के सम्यक विचारों को दो वर्गों, एक आप देखेंगे सामान्य विचार और एक नवीनतम विचार में वर्गीकृत किया जा सकता है। अगर हम लोग सामान्य विचारधारा देखें तो वायुमंडल में तापमान की ऊर्ध्वाधर वितरण में विषमता विद्यमान है और जिस कारण वायुमंडल स्तरों का सृजन हुआ है और प्रत्येक स्तर संक्रमण पेटियों के द्वारा एक दूसरे से पूर्णता अलग है, यानी कि पृथक है, और जिस कारण इसको पांच प्रमुख परतों में विभाजित किया गया है। ये सामान्य विचारधारा के आधार पर और वायुमंडल में तापमान की ऊर्ध्वाधर वितरण में विषमता के कारण एक तरह से उसी के आधार पर। तो इसमें आप देखें क्षोभ मंडल हो गया, समताप मंडल हो गया, ओजोन मंडल हो गया और आयन मंडल हो गया और आप देखें बहिर्मंडल हो गया। तो ये आप पांच परतों में बांटा गया है, ये आप लोग याद रखिएगा। चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। और प्रत्येक वायुमंडलीय स्तर का पृथक पृथकत्व एक सीमा स्तर के द्वारा होता है, जिस सीमा स्तर की संज्ञा प्रदान की जाती है। क्षोभ मंडल तथा समान समताप मंडल के मध्य आपको क्षोभ सीमा देखने को मिलती है। हो सकता है कि आपसे इस तरह का नॉर्मल क्वेश्चन पूछ ले कि क्षोभ मंडल और समताप मंडल के मध्य की सीमा को क्या कहते हैं, क्षोभ सीमा कहते हैं। और समताप मंडल और ओजोन मंडल के मध्य जो समताप सीमा होती है और ओजोन मंडल और आयन मंडल के मध्य आप देखें मध्य सीमा की छिली सीमा विद्यमान होती है। तो सबसे पहले आप लोग क्षोभ मंडल के बारे में जान लीजिए। जलवायु की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण वायुमंडल की सबसे निचली परत, जो निचली परत होती है ना, उसी को आप लोग क्षोभ मंडल कहते हैं, जिसमें समस्त वायुमंडलीय घटनाएं घटित होती हैं। आपसे एक क्वेश्चन पूछा लेगा कि जो समस्त वायुमंडलीय घटनाएं होती हैं वो किस मंडल में, किस मंडल में होती हैं, तो क्षोभ मंडल में होती हैं। और इसमें वायुमंडल के संपूर्ण भार का 75% भाग संकेंद्रित है। और ट्रोपो ट्रोपोस्फीयर शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम तीसरा द बोर नामक नामक अंतरिक्ष वैज्ञानिक ने किया था। ट्रोपोस्फीयर शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तीसरा द बोर नामक अंतरिक्ष वैज्ञानिक ने, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है मिश्रण विदेश। और धरातल से इस परत की ऊंचाई 14 किलोमीटर तक मानी जाती है, जो प्रत्येक स्थान पर समान नहीं होती है। भूमध्य रेखा पर इसकी ऊंचाई आप देखेंगे 18 किलोमीटर हो किलोमीटर से अधिक होती है, ध्रुवों पर कम 8 से 10 किलोमीटर होती है, और जिससे ध्रुवों की ओर यह परत पतली होती गई है। और जो मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में ह्रास होता है, जो आप देखें 6.5 डिग्री सेल्सियस पर प्रति 1000 मीटर पर, और परंतु इसमें प्रत्येक स्थान पर समान ताप ह्रास दर अंकित नहीं की जाती है। ऊंचाई के साथ साथ कभी कभी अचानक तापमान में वृद्धि परिलक्षित होती है, और जिस कारण तापमान का व्युत्क्रमण या तापमान की विलोमता उत्पन्न हो जाती है।
वायु विक्षोभ, वायु निर्घात, जलवाष्प, धूलकण आदि इस परत में विद्यमान होते हैं और जिस कारण बादल और तूफान जैसे जलवायु घटनाएं उद्दित होती हैं इसमें। और धरातल से क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा तक संवहन धाराएं चलती हैं और जिस कारण उसे संवहनीय मंडल की संज्ञा भी प्रदान की जाती है। और क्षोभ मंडल में वर्षा हो गया, हिम हो गया, तुषार हो गया, कोहरा, अन्य अनेक वायुमंडलीय घटनाएं होती हैं और जिस कारण इसे जलवायु की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। और संपूर्ण मंडल का अस्थिर मंडल जिसमें पर्याप्त संवहन धाराएं प्रभावित होती हैं, जिससे संघनन और वर्षा की प्रक्रिया भी होती है। जो आप बरसात देखते हैं ना, इसी की बात हो रही है। क्षोभ मंडल सीमा की अगर हम लोग बात करें तो क्षोभ मंडल स्तर के ऊपरी भाग में एक छिछला स्तर पाया जाता है और जिसे क्षोभ मंडल सीमा की संज्ञा दी गई है और जिससे आप देखिए क्षोभ मंडल और समताप मंडल एक दूसरे से अलग होते हैं, पृथक होते हैं। और क्षोभ मंडल सीमा आस, आसमान मोटाई वाला पतला आवरण होता है जिसकी ऊंचाई प्रत्येक स्थान पर समान नहीं होती है। भूमध्य रेखा के आसपास आप देखेंगे कि 17 से 18 किलोमीटर और ध्रुवों पर आप देखेंगे 7 से 8 किलोमीटर ऊंचाई का अनुमान किया जाता है। और इसी सीमा में क्षोभ मंडल बढ़ता घटता रहता है और इसमें वायुमंडल की परिवर्तनशील घटनाओं का प्रभाव परिलक्षित होता है। और भूमध्य रेखा के ऊपर इस सीमा में 35 डिग्री सेल्सियस और ध्रुवों पर आप देखेंगे 60 डिग्री सेल्सियस तापमान अंकित किया गया है। और जहां पर ऊंचाई अधिक होती है वहां तापमान कम और जहां पर ऊंचाई कम होती है वहां तापमान अधिक देखने को मिलता है। और ऊंचाई की भिन्नता इस सीमा में तापमान में भिन्नता उत्पन्न कर देती है और वास्तव में इस सीमा में पहुंचते पहुंचते ताप ह्रास लगभग समाप्त हो जाता है। और यदि यदि ताप ह्रास की प्रक्रिया वायु अवरोहण के कारण सक्रिय रहती है तो वह अत्यंत अल्प गति से होती है। तो ये भी याद रखना है। फिर आप देखें समताप मंडल की बात करें तो समताप मंडल टोपोपाज की ऊपरी सीमा है और जिसकी ऊंचाई धरातल से आप देखें 30 किलोमीटर मानी जाती है। कितनी? 30 किलोमीटर। अलग अलग देखिए कई किताबों में अलग अलग ऊंचाई दी गई होगी, तो ज्यादा आपको परेशान नहीं होना है, लगभग इतनी मानी जाती है। इस वायुमंडलीय परत की खोज तीसरा दाबोर ने की थी और इस परत में ऊंचाई के साथ ताप ह्रास समाप्त हो जाता है और प्रत्येक स्थान पर ताप लगभग समान रहता है और जिस कारण इसे समताप मंडल की संज्ञा दी जाती है। इसके शब्द को अगर आप लोग बड़े ध्यान से पढ़ते हैं ना तो उसकी परिभाषा आपको मालूम चल जाती है। और मैं इसीलिए बोल रहा हूं कि आप लोग NCERT कम से कम 2 से 3 बार जरूर पढ़ लीजिए, अपना बेस मजबूत कर लीजिए। उसके बाद अगर इन किताबों को, स्पेशल किताबों को आप लोग पढ़ेंगे ना तो आपको बहुत अच्छा बेहतर रिजल्ट मिलेगा, समझ में भी आएगा। इसके अलावा इसे स्तरण मंडल भी कहा जाता है और कतिपय विद्वान वायुमंडल में इसकी ऊंचाई 30 मील मानते हैं और कीचफील्ड ने इस मंडल की ऊंचाई धरातल से 15 मील मानी है। तो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग मानी है। वर्तमान वायुमंडलीय अनुसंधानों से स्पष्ट हुआ है कि इस मंडल में प्रारंभ में ताप स्थिर रहता है और पुनः ऊंचाई के साथ बढ़ने लगता है, परंतु जलवायु की दृष्टि से यह एक स्थिर मंडल माना जा सकता है और जिसमें जलवाष्प, धूल का वायु का अवरोहण आरंभ आदि लगभग शून्य होते हैं, ना के बराबर। और कारण मेघों का सृजन और अन्य जलवायु जलवायु घटनाओं की उत्पत्ति नहीं होती है यहाँ।
क्या होती है? उत्पत्ति नहीं होती है। यहाँ अभी आप देखिए चित्र देख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। वायुमंडल की विभिन्न परतें, ये आप देखिए झोम मंडल हो गया, समताप मंडल हो गया, ओजोन मंडल हो गया, ये ताप ताप मंडल हो गया, और यहाँ देखेंगे आप लोग वायु का तापमान, ये आप लोग देखिए वायु का दाब दिखाई दे रहा है आपको, रेडियो तरंगे आप देख लीजिए, ओजोन परत आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, ये आप लोगों को देखना चाहिए। और विशेष परिस्थितियों में मुताब्द मेघों का उद्भव इस मंडल में होता है, समताप मंडल में। और भूमध्य रेखा के पास इस मंडल में तापमान की अधिकता और ध्रुवों के पास न्यूनता अंकित की जाती है। और ध्रुवों पर यह मंडल अधिक संघनन होता है, विषुवत रेखा पर अत्यंत विरल होता है और कभी-कभी अस्तिहीन, अस्तित्वहीन भी होता है। समताप मंडल सीमा की बात करें तो समताप मंडल के ऊपरी भाग में धरातल से लगभग 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक छिछली संक्रमण पेटी विद्यमान होती है, जिसके द्वारा समताप मंडल और ओजोन मंडल का पृथकत्व होता है, अलग-अलग होते हैं, और जिससे समताप मंडल सीमा या स्ट्रेटोपोज की संज्ञा प्रदान की जाती है। और इस सीमा में समताप मंडल की समस्त विशेषताएं समाप्त हो जाती हैं, तापमान तीव्र गति से बढ़ने लगता है और जिसका प्रभाव अन्य अल्पवायविक तत्वों पर परिलक्षित होता है। क्या होता है? परिलक्षित होता है। ओजोन मंडल की अगर हम लोग बात करें तो आप देखें समताप मंडल सीमा के ऊपर ओजोन मंडल का विस्तार 30 किलोमीटर से लेकर 60 किलोमीटर की ऊंचाई तक होता है। और इस मंडल में ओजोन गैस की प्रधानता होती है ओ थ्री की। और ओजोन गैस आप देखते हैं कि ऊपर से आने वाली हानिकारक किरणों को रोकता है, हमारी रक्षा करता है। और विद्वान इस मंडल को समताप मंडल की ऊपरी परत स्वीकार किया है और यह मंडल प्रकृति का वरदान है। इसकी उपस्थिति के कारण ही धरातल पर जीव जंतु और वनस्पतियों का अस्तित्व विद्यमान है। और जब ओजोन परत में क्षरण होता है, घटना इस तरह की खबरें आती हैं तो चिंता व्यक्त की जाती है। ओजोन गैस सूर्य की पराबैंगनी किरणों का पंचानवे प्रतिशत अवशोषण करती हैं और जिस कारण से ये किरणें सीधे धरातल पर नहीं पहुंच पाती हैं। यदा यदि धरातल पर इनकी प्राप्ति यथारूप में होती है तो उसका तापमान बढ़ जाता है, उस पर जीव जंतु और वनस्पतियों के अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह लग जाता और साथ ही साथ अवशोषण की क्रिया के कारण इस मंडल का तापमान अधिक हो जाता है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। और ओजोन मंडल में आप देखिए पाँच सेंटीमीटर सेल्सियस किलो, प्रति किलोमीटर की दर से तापमान में वृद्धि होती है तो निरंतर साठ किलोमीटर की ऊंचाई तक होती है। कभी-कभी इस मंडल में ताप प्रतिलोमन की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। टॉमसन ने 1920 में इस परत की खोज की थी और जलवायु की दृष्टि से यह परत अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस परत के कारण ही सूर्य की पराबैंगनी किरणें सीधे धरातल पर नहीं पहुंचती हैं। यदि ये सीधे धरातल पर पहुंचे तो अनेक जलवायु घटनाएं घटित होती हैं और प्रकृति के अस्तित्व पर संकट उत्पन्न हो जाएगा। एक आप देखें मेसोपोज, ओजोन मंडल के ऊपरी भाग में एक पतली अधिक ताप वाली पेटी विद्यमान होती है। यह उष्ण स्तर मेसोपोज कहलाता है। यह इस संक्रमण सीमा द्वारा ओजोन और आयन मंडल का अलग होते हैं, पृथक होते हैं। फिर आप देखते हैं आयन, आयन मंडल होता है और धरातल से 60 किलोमीटर की ऊंचाई पर ओजोन मंडल के ऊपर आयन मंडल स्थित है और जिसकी ऊंचाई आप देखेंगे ऊंचाई सीमा 500 किलोमीटर है और इस ऊंचाई के विषय में विद्वानों में मतभेद है।
और विद्वान इसकी ऊंचाई धरातल से 50 किलोमीटर मानते हैं और तथा ऊपर ऊपर सीमा 500 किलोमीटर की ऊंचाई तक स्वीकार किए हैं। और जबकि कुछ अनुसंधानों में इसका विस्तार उनसठ किलोमीटर से हजारों किलोमीटर तक माना गया है। और वैज्ञानिक अनुसंधानों ने से वर्तमान तक इस परत के विषय में अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त किया जा चुका है। रेडियो तरंगों द्वारा इस स्तर के विषय में सर्वप्रथम ज्ञान प्राप्त हुआ और वर्तमान समय की ध्वनिक तरंगों, रॉकेटों और जो ध्रुवीय ज्योति के द्वारा ज्ञान प्राप्त किया गया है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त की गई है। और इस स्तर में तापमान में ऊंचाई के साथ ह्रास प्रारंभ हो जाता है और जो 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर आप देखें 38 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। और इसके पश्चात तापमान में वृद्धि अंकित की जाती है। पंचानवे किलोमीटर पर आप देखें 10 सेल सेल्सियस और 2500 किलोमीटर की ऊंचाई पर आप देखेंगे 700 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। आयन मंडल में तापमान में वृद्धि परमाणविक ऑक्सीजन और आप देखिए रश्मियों के शोषण के कारण होती है। अधोभाग में नाइट्रोजन परमाणुवीय ऑक्सीजन आदि से परिपूर्ण होता है। 200 किलोमीटर के ऊपरी वायु पर परमाणुवीय ऑक्सीजन की प्रधानता होती है और 1000 किलोमीटर पर गैसों में आयतन का प्रभाव परिलक्षित होता है। और वास्तव में इस स्तर में ऊंचाई पर ताप वायु दाब अत्यंत अत्यल्प हो जाता है और जिस कारण पराबैंगनी फोटॉन्स तथा उच्च वेगी वेगीय धूल कणों के निरंतर प्रवाह से गैसों में आयनन आयनन की क्रिया प्रारंभ हो जाती है, जो अधिक ऊंचाई पर द्रव्य द्रष्टव्य होती है और आयनीकृत गैसों की प्रधानता के कारण इस स्तर पर आयन मंडल की संज्ञा प्रदान की जाती है। और आयन मंडल को आयनीकृत गैसों के आधार पर निम्नांकित उप स्तरों में विभाजित किया गया है। डी परत 60 से आप देखिए 90 किलोमीटर, ई परत 90 से 130 किलोमीटर, ई वन परत 110 किलोमीटर, ई टू परत 150 किलोमीटर, एफ टू परत 150 से आप देखेंगे 380 किलोमीटर और जी परत आप देखेंगे 400 किलोमीटर देखने को मिलेगी। तो ये भी आप लोग देखेंगे। और ये उप स्तर रेडियो तरंगों को रोककर उन्हें पृथ्वी पर वापस भेज देते हैं, जिससे रेडियो प्रसारण में सुविधा उपलब्ध होती है। और इन स्तरों में दैनिक और वार्षिक तापांतर भी परिलक्षित होता है, जिस कारण वायुमंडल में तीन तीस से तीन सौ किलोमीटर की ऊंचाई तक ध्रुवों ध्रुव ज्योति परिलक्षित होती है। और डी परत का अस्तित्व दिन में रहता है और सूर्यास्त के बाद आप देखेंगे पश्चात अस्तित्वहीन हो जाती है। लघु और मध्यम रेडियो तरंगों का इस परत में अवशोषण हो जाता है और जबकि डी तरंगों का परावर्तन होता है और ई परत अधिक स्पष्ट है और जिससे लघु और मध्यम रेडियो तरंगों का धरातल की ओर परावर्तन होता है और सूर्यास्त के बाद आप देखेंगे यह परत विलुप्त हो जाती है। और 110 किलोमीटर की ऊंचाई पर ई परत में कतिपय अन्य विशेषताएं उत्पन्न हो जाती हैं और जिस कारण यहाँ पर इसका नामकरण विशिष्ट विशिष्ट ई परत किया जाता है। और 150 किलोमीटर से आप देखें तीन किलोमीटर की ऊंचाई के स्तर के को एफ टू परत कहा जाता है। एफ परत का विस्तार ई टू से के ऊपर होता है और जिसे एफ वन कहते हैं। एफ टू तथा एफ टू परतों में वर्गीकृत किया गया है। इन दोनों परतों का अस्तित्व केवल दिन में रहता है, दिन के समय में रहता है। और 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर जी परत विद्यमान होती है। इस परत में नाइट्रोजन के परमाणुओं पर पराबैंगनी फोटॉन्स की क्रिया होती है। और आयन मंडल का वर्तमान वैज्ञानिक युग में अत्यंत महत्व है। इसी का माध्यम से अनेक संचार सुविधाएं का विकास किया गया। जो संचार सुविधाओं की आपको मिल रही हैं ना सुविधाएं, ये उसी के कारण मिल रही हैं। फिर आप देखते हैं कि बहिर्मंडल होगा और बहिर्मंडल की ऊंचाई आप देखिए 500 से 1000 किलोमीटर के मध्य है। और इस मंडल में हाइड्रोजन, हीलियम गैसों की प्रधानता देखने को मिलती है। ऊपरी भाग में चुंबकीय मंडल देखने को मिलेंगे और ताप अधिपत्य तथा विरल वायुमंडल की इस मंडल की प्रमुख विशेषता है। इसकी ऊपरी भाग में तापमान 50 से आप देखेंगे अड़सठ डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है और परंतु पर धरातल कितना गर्म नहीं होता है। और 8000 कितना 80,000 किलोमीटर के ऊपर पृथ्वी के वायुमंडल में सूर्य के वायुमंडल के में आत्मसात हो जाता है। तो चलिए अब नई विचारधारा देख लेते हैं। क्या देते हैं नई विचारधारा, क्या कहती है? अंतर्राष्ट्रीय भू भूभौतिकी वर्ष, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष विज्ञान गोष्ठी और आई सी ओ ए के अध्ययन उपरांत वायुमंडल के विषय में अनेक नई सूचनाएं उपलब्ध हुई हैं और जिसे वायुमंडल की संरचना संबंधी नवीन विचार प्रस्तुत किए गए हैं। और प्राचीन मान्यताओं में अनेक वैज्ञानिक तथ्यों का समावेश हो गया है। और मार्शल निकोलेट ने वायुमंडल को दो परतों, एक तो समताप मंडल, एक विषम मंडल में विभाजित किया है नई विचारधारा के अनुसार। और सबमंडल में आप देखेंगे सबमंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत होती है जिसका विस्तार आप देखेंगे धरातल से यानी कि पृथ्वी से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक आपको देखने को मिलेगा। इसमें विद्यमान गैसों में कोई अंतर नहीं होता है और जिस कारण इसे सबमंडल की संज्ञा प्रदान की गई है। और कभी-कभी अल्प परिवर्तन की घटना घटती भी है तो वायुमंडल के द्वारा पुनः व्यवस्थित कर दिया जाता है। और जलवायु की दृष्टि से इस मंडल का विशेष महत्व भी है क्योंकि इसमें क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मेसोस्फीयर तीनों सम्मिलित हैं। और ये मंडल आप देखें टोपो, ट्रोपोपाज, स्ट्रेटोपाज और मेसोपाज संक्रमण पेटियों द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं। इसमें आप देखें हेट्रोस्फीयर, इस मंडल का विस्तार 80 किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर देखने को मिलेगा और इसमें रासायनिक और भौतिक गुणों में विषम परिलक्षित होता है, जिस कारण जिस कारण इस मंडल को विषम मंडल की संज्ञा प्रदान की जाती है। ऊंचाई के साथ साथ तापमान में वृद्धि अंकित की जाती है। इस मंडल का उच्चतम तापमान आप देखेंगे दस दस हजार डिग्री सेल्सियस है और गैसों की स्थिति के आधार पर इसे चार उप स्तरों में वर्गीकृत किया गया है। नाइट्रोजन स्तर ये आप देखें 80 से 200 किलोमीटर, ऑक्सीजन स्तर 200 से 1120 किलोमीटर, हीलियम स्तर 1120 से आप देखें 3520 किलोमीटर, हाइड्रोजन स्तर आप देखें 3520 से आप देखेंगे 10000 किलोमीटर देखने को मिलेगा। और वायुमंडल की संरचना और इसकी क्रियाएँ अत्यंत जटिल हैं। ज्यों-ज्यों नवीन यंत्रों का आविष्कार होता रहा है, होता जा रहा है और इसके विषय में नवीन वैज्ञानिक ज्ञान उपलब्ध हो रहे हैं, नई नई जानकारियां जुड़ रही हैं और इसकी संरचना के अध्ययन से इसमें विद्यमान विभिन्न पदार्थों की उपस्थिति के बारे में भी ज्ञान प्राप्त हो रहा है और इसकी परत के अध्ययन में से ग्रहों उपग्रहों के विषय में ज्ञान प्राप्त हो रहा है होता है। और वायुमंडल में सर्वत्र तापमान समान नहीं है, किसी परत में तापमान की वृद्धि अंकित की जाती है तो किसी में ह्रास किया जाता है। और वायुमंडल और धरातल के ताप का स्रोत सूर्य है, दोनों के मध्य ताप के विनिमय की प्रक्रिया सक्रिय है, फलस्वरूप दोनों के मध्य ताप संतुलन विद्यमान रहता है। तो ये आप लोगों को याद रखना है क्या वायुमंडल की संरचना हो गई। कुछ पॉइंट आप लोगों को और बता देता हूं क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आप देखते हैं पूछ लेता है कई बार, क्या करता है पूछ लेता है आपसे। और ये आप देखिए प्रीलिम्स के लिए या वनडे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं पॉइंट, तो आप लोगों को जरूर पढ़ना चाहिए और जरूर समझना चाहिए। महासागर तो आप लोगों ने पढ़ते ही रहते हैं, प्रशांत महासागर जो जितना बड़ा होता है ना उतना ही आप देखते हैं शांत रहता है, इसलिए प्रशांत महासागर उसका नाम दिया गया है। दिया गया है या नहीं दिया गया है? ये तो आप लोगों को बता चुका हूं कि गैस की परतें जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरे रहती हैं उसी को आप लोग वायुमंडल कहते हैं। इनमें आप देखें सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होता है, फिर ऑक्सीजन होता है, और भी गैसें होती हैं, जैसे आप देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड भी आपको देखने को मिलती है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और देखिए क्षोभमंडल में कोहरा, वर्षा, ओलावृष्टि इस तरह के सब घटनाएं देखने को मिलती हैं। और समताप मंडल में आप देखते हैं, समताप मंडल एक बात याद रखिएगा, यह परत बादलों और मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है और इसलिए आप देखते हैं कि जो हवाई जहाज उड़ाने की परिस्थिति होती है ना, इसी में आदर्श होती है, इसी में आपके हवाई जहाज उड़ते हैं समताप मंडल में। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मध्य मंडल में आप देखते हैं कि अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। आयन मंडल में आप देखते हैं कि रेडियो संचार के लिए इस परत का उपयोग किया जाता है और वायु में वास्तव में पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगें इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती हैं और जिसके फलस्वरूप आप देखिए रेडियो, टेलीविजन, टेलीफोन, रडार, संचार उपग्रह आदि की सुविधा आप लोगों को मिल पाती है। ठीक है, वायुमंडल में आप देखते हैं कि ये वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत होती है और इसमें आप देखते हैं हीलियम, हाइड्रोजन गैस पाई जाती है। तो ये भी आप लोग ये याद रखिएगा इसके बारे में। ठीक है, यही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आप लोग बेहतर आंसर दे पाएंगे। बाकी आपके कोई आंसर हो यानी कि कोई सवाल हो मुझसे, कोई सुझाव हो मेरे लिए, तो आप लोग नीचे जरूर बता सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग सूर्यातप के बारे में बात करेंगे। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हमेशा है। ठीक है।